Welcome to Vidyasa guys, my name is Kanchan and today you are going to learn tricks to add ed to a verb मतलब किसी क्रिया में ed जोडने के tricks आज जो मैं tricks आपको दे रही हुए आप अपने जिन्दगी में कभी भूलेंगे रही मतलब कि चाहे कोई examination देना हो वहाँ भी आपके काम आने वाले हैं चाहे life में आप कभी भी कहीं भी किसी भी verb की second और third form लिख रहे हैं जिसमें ed add करना है तो कभी भी आपका हाथ नहीं रुकेगा कि यहाँ पर मुझे क्या करना चाहिए ed add करने से पहले क्या change करना चाहिए तो बिल्कुल भी ना घब रहें इन सारी चीजों को मैं आपके लिए बहुत ही आसान करती जा रही हो दीरे दीरे इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको ing जोडने के नियम बताये थे कि किसी भी क्रिया में ing जोडना हो तो किन बातों का ध्यान रखना होता है और यह सीखना भी क्यों जरूरी है जैसे आप देख सकते प्ले में लास्ट में वाई है इसमें एडी जोड़ा कोई भी चेंज नहीं हुआ लेकिन वरी में जो last में y है इसमें ed जोडने के लिए हमें y को अटाके i बनाना पड़ा और i-ed बन गया तो ये चीज़े क्या याद करनी पड़ेंगी एक एक वर्प को क्या याद करना पड़ेगा जी नहीं इनके नियम होते हैं जो में आपको ट्रिक्स होंगी न उससे आप कभी भी नहीं बूलेंगे और हमेशा अराम से कर लेंगे इस चीज़ को happen में भी देखे n है last में और उससे पहले एक vowel है लेकिन यहाँ पर ed जोडा तो हमने कुछ भी चेंज नहीं किया सिर्फ ed अट किया लेकिन refer में देखे इसके पहले एक vowel है लेकिन यहाँ जब हमने ed जोडा तो r को double कर दिया तो ऐसा क्या हो सकता यह सब चेंगे लेकिन उससे पहले में आपको बता दू कि अगर आपको इस lesson की pdf चाहिए तो आपको English Connection app इंस्टॉल करना होगा अगर अभी तक आपने नग किया हो तो कर लीजेगा English Connection नाम है अपका इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे आपको इस lesson की pdf मिल जाएगी ठीक है इसके बाद यह जानना ज़रूरी है कि किन verbs में हम ed लगाते हैं सबसे पहले तो यह जानना ज़रूरी है क्योंकि गो की अगर हम बात करें तो गो की second और third form बनाने में कोई ed नहीं लगता गो की second form went होती है और third form gone होती है तो किसी भी क्रिया के तीन forms होते हैं जो कि हम अपनी day to day life में खूब यूज़ करते हैं और यह play है इसमें हमने ed लगा के second और third form बनाई तो guys verbs दो तरीके के होते हैं में इनली regular verbs and irregular verbs regular मतलब नियमित, irregular मतलब अनियमित तो नियमित तोर पे कौन चल रहा है नियमित तरीके से कौन चल रहा है यह ed वाला है न सभी verbs की second और third form बनाने के लिए ed आड़ कर दिया तो यह नियमित हुआ तो जिन भी verbs की second और third form बनाने के लिए आपको ed add करना पड़े वो सभी regular verbs की category में आते हैं और जिन verbs की second और third form ed लगा कर नहीं बनती वो सभी irregular verbs होते हैं तो go एक irregular verb है, play एक regular verb है ठीक है, तो जितने भी regular verbs हैं उनमें अपसे आप ed लगाना सीख जाएंगे आगे बढ़ते हैं, हर verb की तीन forms होती है, main आप जानते हैं base form बोलते हैं, जो पहला होता है, जो main verb ही होती है kriya, जिसे आप v1 नाम से भी जानते हैं second form जिसे v2 नाम से जानते हैं, उसे past form भी बोलते हैं और जो third form है जिसे आप V3 नाम से जानते हैं उसे past participle form बोलते हैं ठीक है past participle तो सबसे पहले समझना है कि जब ही कोई एक normal verb होगा जिसमें यहाँ पे वो चीज़ें ध्यान नहीं रखनी जो मैं आपको आगे बताऊंगी तो वहाँ पे आप ED ही सिर्फ add करते हैं लुक में looked हो गया, worked हो गया, wanted हो गया और third form भी same होगी अब एक चीज़ की जो भी regular verbs होगी जिसमें आप ED लगाते हैं उनकी second और third form हमेशा same होगी, ditto होगी तो अगर आपको एक form बनाना आगया तो इसका मतलब यह नहीं कि third के लिए कुछ और सीखना है ditto होगी second और third forms, ठीक है, तो अब आते हैं rules पे, जब भी किसी word में, किसी भी kriya का जो ending part है, ending letter, जो last वाला है न, वो अगर E पे end होता है तो क्योंकि आपको ed add करना और e already है, तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको d add करना है simple, so invade में already e था, आपने d add किया, invaded, moved, यह बन गया second और third दुनों ठीक है, अब आते हैं verbs ending with consonant plus y, तो आपको यह नहीं देखना consonant है कि नहीं, पहले देखिए कि y है क्या verb के end में अगर उस verb के end में y है, तब देखिए कि उस y से पहले consonant है या vowel है, vowel a, e, i, o, u, उसके अलावा सारे consonant तो यहाँ marry में आपने देखा कि इसके पहले r है, मतलब consonant है, तो अगर y से पहले consonant है, तो क्या नियम है, तब जाके आप क्या करेंगे, y को change कर देंगे, change y to i and then add ed अगर उससे पहले consonant आएगा, तब आप उस y को हटाके i करके i, ed जोडेंगे, इसलिए वहाँ worry में worried हुआ था, i बन गया था, marry में married हो गया, carry में carried हो ठीक है, उससे पहले क्योंकि consonant था तो क्या जब vowel आएगा कुछ और नियम है, जी नहीं, vowel है तो simple है, अगर उससे पहले vowel है, जैसे play में था, annoy में o है, अगर उससे पहले vowel है, तो आपको ed add करना है, normal जैसे आप normal सभी verbs में करते हैं, ठीक है, तो यह आसान हो गया, आपको उसके पहले vowel है, तो कुछ change नहीं करना ed add करना है, अब when the stress is on the final syllable of a verb that ends in cvc, यह मैंने आपको ing वाले में भी बताया था, यह similar ही है, अगर consonant, vowel, consonant आए कहां, verb के end में, तो यह prefer आप देख रहे हैं, यह consonant, vowel, consonant, अगर यह आ गया last में, और इस पर stress है, मतलब बोलते वक्त इस पर stress दे रहे हैं, तब आप इसको double करते ह इसको यह जो last में consonant है, इसे double करके फिर ed जोडते हैं, अब stress का क्या मतलब है कि जोर दे कर बोलते हैं, prefer नहीं बोला जाता, क्या बोलते हैं, prefer, तो fur पर, इस पूरे पर हम जोर देते हैं, prefer, ठीक है, admit, तो इन दोनों पर हम जोर दे रहे हैं, stress इसी final syllable पर है, तो इसलिए हम last वाले consonant को double करेंगे, देखे, यहां भी R double हो गया, preferred और यहां admitted, ठीक है, दोनों में हमने double कर दिया, और वही third form में भी बनेगा, तो ऐसे words बहुत ही कम हैं, इसलिए आप ये भी परेशान नहों, कि ऐसे आपको कैसे पता चलेगा, कि किस verb में हम कहां stress दे रहे हैं, ऐसे verbs in CVC, अब syllable क्या है, मैंने आपको बताया था, कि जब भी जिस word में जितने vowels आते हैं, उतने syllable होते हैं, वहां पर देखिए, यहां पर एक वाले एक ये, prefer, two syllable word है, यहां admit, a यहां, i यहां, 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 यह भी two syllable है, ठीक है, अब जब one syllable है, stress की बात की थी मैंने, जब one syllable है तो it's but obvious की उसी पर stress होगा, क्योंकि किसी भी verb में, किसी भी word में stress तो होता ही है, और जब one syllable है, तो stress उसी पर है, सारा दारोमदार उसी पर है, तो one वाले में तो हमेशा आपको इसे double करना ही करना है, ठीक है, stop, इसे हम इसी पर तो जोर देंगे, जब एक ही syllable है, stop, उसी तरी किसे plan, तो इन दोनों में stress होगा ही होगा, तो ऐसे में आप last वाले consonant को double कर देंगे, stop का stopped, double P के साथ, और यहाँ double and planned, clear, ऐसे में आपको भी words आगे दूंगी, जिससे आप practice कर पाएंगे, ठीक है, तो अब आते है, when the stress is not on the final syllable, अभी तक तो stress की बात ही, अगर one syllable है, already stress है ही, उसे double कर दीजे, अगर two syllable है, three syllable है, और final वाले पर stress है, तो आप double करेंगे, लेकिन अगर stress नहीं है, when the stress is not on the final syllable of a verb, that ends in CVC, तो क्या करना है, no doubling, तब आपको double नहीं करना, अगर stress इस पर नहीं, तो इसको double नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ ED जोडना है, तो यह देखे, आप एक verb, offer, जो red से दीख रहे है, stress इन ही पर है, offer, stress इस पर है, final वाले पर नहीं है, तो हम double नहीं करेंगे, offered, इसी तरीके से happen, यहाँ stress है, इस पर नहीं है, तो इसे भी हम double नहीं करेंगे, यहाँ wonder, तो यहाँ पर stress है, इधर नहीं है तो इसे भी हम double नहीं करेंगे वांटर्ड, clear हो गया आपके लिए अब practice कर लेते हैं देखिए, marry, y से पहले consonant, तो हमने y को i में convert किया, married worry में आपने देखा कि y से पहले consonant, तो हमने i कर दिया, save में, last में e है, तो सिर्फ और सिर्फ d जोड दिया saved, practice, अब मैं इसको इसलिए नहीं बता रहे है, क्योंकि य सेम ही होंगे जो यहां होंगे, ठीक है यह first form, second form, third form के लिए column बना हुआ है, practice, यहां भी last में e है, तो आपको सिर्फ d जोडना है practiced, यह visit, यहां पर जो stress है वो यहां होता है, last वाले पर नहीं होता ठीक है, यह two syllable हो गया visit, visit ठीक है, visit, तो यहां पर हम इसको double नहीं करेंगे, क्योंकि final syllable पर stress नहीं है walk, अब यह normal है, यहां ना तो c, v, c आ रहा है, मतलब ना तो consonant, vowel consonant वाला structure आ रहा है नहीं, यहां पर ऐसा कुछ है जिसमें हम changes करते हैं तो यहां पर सीधे ed add कर देना है यह normal verb हो गया अब देखे, unfasten unfasten में भी stress कहा है fasten fasten बोलते हैं, इसको t silent होता है, तो यहां पर stress है इसलिए double नहीं होगा program, यहां पर क्या है कि जब हम बोलते हैं program तो यहां stress देते हैं program, यहां पर हम stress देते हैं इसलिए यह double होगा अब यहां आते हैं, यह क्या है क्या हम akar बोलते हैं या akar बोलते हैं इसलिए यहां पर हम stress देते हैं, इसलिए यह double होगा, अब यहां आते है number पर number बोलते वक्त कहां stress होता है number number यहां पर stress होता है इसलिए यह double नहीं होगा उसी तरीके से यहां hammer hammer बोलते है stress यहां होता है final पर नहीं होता तो हम इसे double नहीं करेंगे उसी तरीके से यहां आते हैं, frighten, stress नहीं होता है? यहां, इस वाले पर, I पर, इसलिए इसे भी double नहीं करेंगे यहां आते हैं, flower, flower, flower नहीं बोलते, flower, तो यहां पर भी stress कहा है? यहां, final पर नहीं, इसलिए double नहीं अब यहां आते हैं cover होता है cover, cover हम stress यहां देते हैं, यहां नहीं इसलिए ये भी double नहीं होगा Consider में भी हम final वाले syllable पर stress नहीं देते हैं इसलिए double नहीं होगा उसी तरीके से discover, curve पर हम stress देते हैं ठीक है तो इसलिए हम यहां पर इसको double नहीं करेंगे अब आपको समझ में आ गया कि अगर stress होगा तो double करेंगे वरना नहीं करेंगे और अगर one syllable है तो it's but obvious कि उस पर stress होगा है उसके अलावा जो और सारी tricks मैंने दिये आपको वो सभी normal है तो ये ट्रिक याद रखिएगा कि stress होगा तो double होगा और अगर stress नहीं है तो double नहीं होगा अगर आपको PDF चाहिए तो मैंने बताई दिया कि वो आपको कहा मिलेगा English Connection App पर फिर मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में इसी तरीके से practice करते रहिए अपने जिंदगी में आगे बढ़ते रहिए thanks for watching this video see you soon